गुलेरिया थाने की पुलिस ने प्रेमी के साथ मिलकर पती की हत्या करने वाली कल्योगी पत्नी वा प्रेमी को गृफतार किया है जिसके सम्मंद में मनुष कुमार अवस्ती ने पुलिस लाइन के सभागार में प्रिस्वार्ता करते हुए बताये कि मुख्विर की सूशना पर दो अभ्युक्तों को मेडिकल कॉलेज गेट से ग्रिफतार किया है जिसकी पहचान आमिर उर्फ गोलू पुत्र आयूब निवासी सरया थानागीड जनपत गोरकपूर के राम सजन निशाद की हत्या उसकी पतनी गुंजादीवी के साजिस के तहत उसके प्रेमी गोलू उर्फ आमिर खापुत्र अयूब खान निवासी सरया पोस्ट छपिया थानागीडा जनपत गोरकपूर ने उसके पती राम सजन को जान से मार कर हफीज नगर नहर के पास सड़क के किनारे धान के खेत में फेक दिया था जिसके संबंद में गुलरिया थाने पर बाजी राओ मध्ये पुत्र स्वर्गे त्रिलो की निवासी ग्राम जमुनिया पोस्ट गुलरिया ने तहरीर देकर थाना में मुकदमा पंजिकृत करवाया था जि इस संबंद में गुलरिया नियूस से बात करते हुए एस्पी नौर्थ मनोज कुमार अवस्ती ने कहा कुछ पस्तावास का है यह दिनांग 4922 को थाना गुलरिया के ग्राम जमुनिया में एक शोव प्राप्त हुआ था कोस्माटम के बाद उसमें चोट पाई गई सिर में उसकी जांच की गई मुकदमा कायम करने के पश्चाथ विविचना से पाया गया कि मरतक की पत्नी और उसके प्रेमी ने मिल करके उसकी हत्या की है दोनों लोगों को आज गुलरिया पुलिस तरह गिरहतार कर लिया गया है यह दोनों लोग अपनी गटन को स्विकार कर रहे हैं और पूरा विवरण मता रहे हैं कि पती इनका शराबी था जिसकी वज़े से इन्हों ने अपने प्रेमी के साथ मिल करके उसकी हत्या करा दी अभी तक प्रेम समंधी बज़े आ रहा है इसका जो प्रेमी था उससे अपना विवा करना चाह रही थी उसके साथ रहना चाह रही थी अभिक्ता द्वारा तो यह सूचना दीगी कि उसके जेठ द्वारा हत्या की गई है लेकिन जो बिवेचना से तत्ते सामने आया तो उससे यह इसपस्ट हुआ कि अभिक्ता द्वारा स्वयम उसकी पत्नी द्वारा और उसके प्रेमी द्वारा हत्या की गई है यह इसको इसके प्रेमी ने लाद मार के गिरा दिया उसके बाद फिर उसकी गर्दन पर पैर रखकर के खड़ा रहा तो वहां पानी इंबरा हुआ था चुकी और वो शराब भी पिये था तो इसी में उसकी मर्द्व जी है हत्या के दोरान जो है जो अभ्युक्त है गोलू वो टेलिफोन से यह मुस्लिम है गोलू उर्फामिर तो यह फोन से पुरी बाद प्रेमिका को बता रहा था जो मर्द्व के उसकी पत्नी को बता रहा था पत्नी के दोरा करवाई गी पत्नी साजिश में सामेल है पुरी तरह से प्राइब प्राइब कर दो